Hello student, myself Dr. Ashish Maheshwari, Deputy Director Motion Education Kota. बच्चों, आप लोगों के NEET के एग्ज़ाम में बहुत कम दिन बचे हैं और आप लोगों का लास्ट मोमेंट का revision, क्वेश्चन प्रैक्टिस सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा होगा निश्चित रूप से। देखिए बच्चों, हर सब्जेक्ट के सारे ही चैप्टर एग्ज़ाम के लिए important तो हैं ही, क्योंकि हर चैप्टर से क्वेश्चन आता है। लेकिन जब हम लास्ट मोमेंट में प्रिपरेशन कर रहे होते हैं तब हमें थोड़ा सा स्ट्रेटजी वाइज कुछ चैप्टर पर ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत होती है, क्योंकि कभी भी सिलेबस के या सब्जेक्ट के सारे चैप्टर से इक्वल नंबर ऑफ क्वेश्चन नहीं आते। कुछ का वेटेज ज़्यादा होता है, कुछ का कम भी होता है। तो इन दैट केस हमें कम से कम ये पता होना चाहिए कि पिछले कुछ सालों का क्या ट्रेंड चल रहा है, किस तरह से किस चैप्टर से कितने क्वेश्चन आते हैं, तो एटलीस्ट हम अपने revision में उनको प्रायोरिटी दें। ठीक है, कई चैप्टर ऐसे हैं जिनसे बहुत अच्छे अमाउंट में और बल्क में क्वेश्चन आते हैं, कुछ चैप्टर से कम भी आते हैं। हालांकि कुछ कुछ सालों में ट्रेंड बदलता भी है, लेकिन फिर भी कई चैप्टर हमारे बायो के सिलेबस में ऐसे भी हैं जो कंसिस्टेंटली हमेशा खूब सारे क्वेश्चंस देते हैं। मैं आपके सामने ज़्यादा नहीं, केवल पिछले पाँच सालों का एक एनालिसिस लेकर आया हूं और उस एनालिसिस के अकॉर्डिंग हम देखेंगे कि बायो के सिलेबस में कौन से चैप्टर से ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं पिछले पाँच सालों में और किससे थोड़े कम आ रहे हैं। मेरा यहाँ कहने का ये कतई मतलब नहीं है कि आप बाकी के चैप्टर छोड़ दें। देखिए, हर एक क्वेश्चन और एक एक मार्क्स important है, लेकिन हम इससे सिर्फ ये बताना चाह रहे हैं कि हम अपनी revision स्ट्रेटेजी में किसको प्रायोरिटी दें। ओके, तो ये देखिए, NEET 2018 से लेकर के NEET 22 लास्ट ईयर तक हमने इन पाँच सालों का ही डेटा लिया है। ठीक है, अगर मैं हर साल आए हुए क्वेश्चंस का टोटल एवरेज करूं तो अगर और चैप्टर को मैंने अरेंज किया है तो आप यहाँ देखिएगा डिक्रीजिंग पैटर्न में अरेंज किया है। सबसे पहला जो चैप्टर जो फर्स्ट नंबर पर आ रहा है जिसके कि सबसे ज़्यादा क्वेश्चन हमें मिले हैं वो है मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस। 2018 में six question, then three question, two question, seven question, seven question, कुल मिलाकर के पिछले पाँच सालों में इस चैप्टर से 25 क्वेश्चन आए हैं एट एन एवरेज। ठीक है, तो पाँच सालों के 25 क्वेश्चन हैं। अगर हम और देखें, नेक्स्ट आता है बायोटेक्नोलॉजी प्रिंसिपल एंड प्रोसेस, इसके आ रहे हैं 23 क्वेश्चंस। ठीक है, उसके बाद अगला चैप्टर है principle of inheritance and variation, जिसके के आ रहे हैं 22 क्वेश्चंस। ओके, अब देखिए शुरू के तीन अगर हम बात करें चैप्टर्स की, तो आप यहाँ ध्यान दें molecular basis of inheritance and principle of inheritance, ये दोनों हमारे जेनेटिक्स के यूनिट के दो चैप्टर हैं। हालांकि काफ़ी बड़े चैप्टर हैं और क्वेश्चन भी उनमें से काफ़ी सारे आते हैं, तो हमारी revision स्ट्रेटेजी में ये पहले नंबर पर होने चाहिए। इनफैक्ट इस यूनिट में एक और टॉपिक है, तीन चैप्टर है टोटल, हम अगर यूनिट वाइज भी कंसोलिडेट करें तो एक और है इवोल्यूशन, और इवोल्यूशन में भी ऐसा नहीं है कि कोई कम क्वेश्चन आते होंगे, मतलब molecular basis, principle of inheritance and evolution, evolution में भी एवरेज पिछले पाँच सालों में 15 क्वेश्चन आए हैं।
तो यानी कि हमारे बायो की पूरी सिलेबस में जो 10 यूनिट होती है, 5 इलेवेंथ की, 5 ट्वेल्थ की, उनमें से अगर आइडियली देखें तो ये जो यूनिट आपकी जेनेटिक्स एंड इवोल्यूशन, ये काफ़ी प्रोडक्टिव है, काफ़ी सारे क्वेश्चन इससे आते हैं। और बात करें सेकेंड नंबर पे जो हमारा चैप्टर आ रहा है बायोटेक्नोलॉजी प्रिंसिपल एंड प्रोसेस, ये एक छोटी सी बायोटेक की यूनिट है, बहुत कम टाइम में तैयार होती है। इसके साथ एक चैप्टर और होता है एप्लीकेशन ऑफ बायोटेक्नोलॉजी और बायोटेक्नोलॉजी एंड एप्लीकेशन, ये यहाँ है, जिससे भी करीब करीब 14 क्वेश्चन आए हैं। ये दोनों चैप्टर बहुत छोटे, बहुत कम टाइम में तैयार होने वाले, लेकिन नंबर ऑफ क्वेश्चंस काफ़ी देते हैं। ठीक है, तो ट्वेल्थ के सिलेबस में हमने ये ट्रेंड देखा है पिछले इन 4-5 सालों में कि इलेवेंथ और ट्वेल्थ में से अगर हम देखें तो ट्वेल्थ की कुछ यूनिट काफ़ी बड़े वेटेज वाली होती हैं, जैसे कि जेनेटिक्स एंड इवोल्यूशन की यूनिट हो गई, उसके बाद बायोटेक की यूनिट हो गई। बायोटेक जेनेटिक्स थोड़ा सा रिसेंट ट्रेंड फॉलो करते हैं, इस वजह से आजकल उसके क्वेश्चंस भी काफ़ी आ रहे हैं। ठीक है, और इसलिए आपका ध्यान इन पर होना चाहिए। बायोटेक की यूनिट में तो खैर कोई बहुत ज़्यादा टाइम लगना भी नहीं है और अच्छे खासे क्वेश्चंस भी आएंगे। ठीक, उसके बाद में अगर हम और बाकी चैप्टर्स देखें तो उसके बाद आप देखिए biomolecules, animal kingdom, cell and cell division, human reproduction, cell the unit of life, ये कुछ और अच्छे छोटे और important चैप्टर है। यानी कि इलेवेंथ का एक और यूनिट अब हमारे को यहाँ दिखाई देता है, जिसमें 3 चैप्टर हो गए, biomolecule, cell division, cell the unit of life. इन तीनों चैप्टर ये काफ़ी अपर रीजन में आ रहे हैं, दिख रहे हैं आपको, और अच्छे खासे क्वेश्चंस आपको इसमें मिलेंगे। बायो, बायोमोलिक्यूल से 19 क्वेश्चन है, सेल एंड सेल डिवीजन से 16 क्वेश्चन और cell the unit of life से भी 16 क्वेश्चन। ठीक है, यानी कि इलेवेंथ की ये जो यूनिट है आपकी cell and biomolecule, cell division, बहुत ईजी यूनिट है, लेकिन क्योंकि पूरी biology का बेस होता है सेल, इसलिए अच्छे खासे नंबर ऑफ क्वेश्चंस हमें इसमें से मिलते हैं, तो इसको आप ज़रूर अपनी तैयारी में आगे रखिएगा। ठीक है, biology का जो क्लासिकल पार्ट होता है, जिसमें हम living world, biological classification, plant kingdom, animal kingdom, morphology, anatomy, ये जो क्लासिकल पार्ट है biology का, इसमें से आजकल पिछले 5 सालों से हम देख रहे हैं वेटेज कंपैरिजन कंपैरेटिवली थोड़ा सा कम है। अगर हम इनमें देखें भी सही तो आपको इस फर्स्ट 15-17 चैप्टर्स जो आपके सामने बिल्कुल सीक्वेंस जमाए हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आए हैं, वहीं से हम डिक्रीज कर रहे हैं। तो इसमें आपको एनिमल किंगडम फिर भी एक जगह मिल रहा है, बाकी एक एनाटॉमी मिल रही है, तो ये चीज़ें थोड़ी कम होती जा रही हैं क्योंकि इसमें बहुत सारा याद रखने का पार्ट भी है। तो इन चैप्टर्स के अंदर आपको सीधे-सीधे एनसीईआरटी बेस्ड एग्जाम्पल्स और उसका फ्लो चार्ट तैयार होना चाहिए चैप्टर का, जो आप डायरेक्ट और बार-बार रिवाइज करके तैयार कर सकते हैं। ठीक है, ट्वेल्थ के अंदर फिर एक और यूनिट जिसके 4 चैप्टर हैं, क्युमुलेटिवली इनका बड़ा अच्छा वेटेज हो जाता है, जो हमारे सिलेबस की आखिरी यूनिट है, दैट इज इकोलॉजी।
इकोलॉजी में organism and population, environmental issues, biodiversity and organism, uh, sorry ecosystem, ये चारों chapter. Ecology as a whole हमें पूरी एक यूनिट की तरह ही पढ़ना चाहिए कभी भी, और इकोलॉजी से हर बार 8 से लेकर 10 और 12 क्वेश्चन तक आते हैं चारों चैप्टर से मिला करके। तो ये कॉम्बो पैक होता है, इसलिए इकोलॉजी आपके लिए उतना ही important हो जाती है। इकोलॉजी के चैप्टर्स भी आपको आगे की लिस्ट में दिखेंगे। ठीक, इलेवंथ में अगर हम वापस आए तो ट्वेल्थ में कुल मिलाकर के अगर हम बात करें तो हमें 3 यूनिट दिखाई दे रही है वेटेज वाइज। सबसे पहले तो genetics and evolution, then biotechnology and then ecology. इधर हम इलेवंथ में आते हैं तो हमें सेल एंड बायोमोलिक्यूल की एक यूनिट मिलती है। अब इसके बाद में आगे हम चलते हैं तो फिर आता है human physiology and plant physiology. हालांकि ये दोनों यूनिट काफ़ी बड़ी हैं, ह्यूमन फिजियोलॉजी में बहुत सारे सिस्टम्स हैं और प्लांट फिजियोलॉजी में भी 5 चैप्टर हैं। इस केस में यहाँ हमें एक थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात है कि यहाँ जैसे सिस्टम्स की अगर बात करें तो कुछ सिस्टम से बहुत अच्छे नंबर ऑफ क्वेश्चंस आ जाते हैं, तो कुछ सिस्टम से बिल्कुल एक भी नहीं आता, कभी एक क्वेश्चन ही आता है। तो थोड़ी सी ये स्ट्रेटेजी रखनी पड़ेगी हमें, और सिस्टम्स भी तैयार करें तो उन चीज़ों को हम ध्यान रखें। जैसे ये तो हमारे फर्स्ट पार्ट के जो चैप्टर्स हैं, इसके बाद अगर मैं आगे चलूँ तो अगले चैप्टर्स ये हैं। कुल मिलाकर टोटल हमारे पास 5 यूनिट के हमने सॉरी 5 ईयर्स के जो पेपर लिए हैं। पहले 90 90 90 क्वेश्चन आते थे, उसके बाद 21 और 22 से 100 100 क्वेश्चन आ रहे हैं, उसी का पूरा एनालिसिस है। इसमें हमने चैप्टर वाइज लिया है, इसलिए आपको इकोलॉजी और फिजियोलॉजी के चैप्टर आपको थोड़ा पीछे की तरफ मिलेंगे, क्योंकि इकोलॉजी एज ए होल पूरी यूनिट चलती है, लेकिन अगर हम चैप्टर वाइज क्वेश्चन डिवाइड करेंगे तो फिर हर चैप्टर के हिस्से में कम कम हो जाते हैं। उसी तरह से फिजियोलॉजी में है, उसी तरह से सिस्टम्स में है, सब में। लेकिन आपको यहाँ सारी चीज़ें मिल जाएंगी। देखिए इकोसिस्टम है, organism and population, body fluid and circulation, reproductive health, human reproduction पहले वाले पेज पर पहले ही था, ठीक है, डाइजेशन, बायोडाइवर्सिटी, प्लांट ग्रोथ। तो ये जो सीक्वेंस है आपको इस वीडियो के लिंक में भी ये आपको पूरा चार्ट मिल जाएगा। इस सीक्वेंस से थोड़ा सा आपको ये आइडिया लग जाएगा कि पिछले 5 सालों में NEET के पेपर का क्या ट्रेंड है। और हमें चैप्टर तो सारे रिवाइज करने हैं, लेकिन revision में हम प्रायोरिटी किसको दें, किस पर हम थोड़ा ज़्यादा फोकस करें, इसके लिए आपको इन चैप्टर्स को ध्यान रखना होगा, ठीक है। हालांकि मोर और लेस ट्रेंड लगभग एक जैसा है पिछले 5 सालों में, और पिछले 2 सालों में तो बहुत कुछ एक जैसा है, लेकिन फिर भी ये चीज़ें कोई फाइनलाइज नहीं होती हैं। लेकिन हाँ, ये ज़रूर है कि genetics, biotech, evolution and ecology या इस तरह के और भी जो भी चैप्टर्स हैं, हम अगर पिछले 10 सालों का भी रिकॉर्ड उठा के देख लें या 15 सालों का भी देख लें तो मोर और लेस इन चैप्टर्स से हमेशा क्वेश्चन ज़्यादा आए हैं। आपका अपना revision भी आप उसी तरह से प्लान करें और कोशिश कीजिएगा कि ये वो चैप्टर्स हैं जिनसे जो बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे हैं उनके कोई क्वेश्चन गलत ना हो, ठीक है। ये एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी जिससे कि हम आपको ये बता पाएँ कि biology जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ा और वास्ट सब्जेक्ट है, कई बार स्टूडेंट्स को ये लगता है कि इतने सारे चैप्टर्स हैं, हम क्या रिवाइज़ करें, किसको रिवाइज़ करें, पहले क्या लें, बाद में क्या लें, तो इसमें हमें थोड़ी सी हेल्प मिल जाती है प्रीवियस ईयर के ट्रेंड से।
ठीक है, मुझे लगता है कि ये इन्फॉर्मेशन आपके ज़रूर काम आएगी। आप अपने revision में इस सीक्वेंस को ज़रूर फॉलो करें। Thank you very much and best of luck for your NEET exams.